Hello dear students, today I will discuss test cross. First we discussed, we studied monohybrid cross, dihybrid cross. What is the meaning of monohybrid cross? Monohybrid cross is a cross in which Mendel observed single character. Okay students, जैसा कि अभी मैंने पहले जो डिस्कशंस किए उसमें मैंने आपको ये बताया कि पौधा तो वही होता है मटर का, तो जब वो मोनोहाइब्रिड क्रॉस कहते हैं तो ज-, उसमें जब ये बात आती है कि एक ही कैरेक्टर को कंसीडर कर रहे थे, तो क्या जो और, और सारी बातें आपको पता है कि जो कैरेक्टर्स हैं उनको डिसाइड करने के लिए क्रोमोसोम्स पर जीन्स होते हैं, जीन्स जोड़े में पाए जाते हैं, मोस्टली एक कैरेक्टर को कम से कम दो जीन डिसाइड करते हैं, उन जीन का किस तरीके से कॉम्बिनेशन बनता है। मे बी वो दोनों जीन सिमिलर नेचर के हो सकते हैं, यानी होमोजाइगस कंडीशन हो सकती है। मोस्टली जो जीन्स पेयर में होते हैं उनमें एक जीन डोमिनेंट होता है, एक जीन रेसेसिव होती है। अगर जो पेयर ऑफ जीन्स बनते हैं इंडिविजुअल में वो दोनों सेम नेचर के हुए तो बोलते हैं कि होमोजाइगस कंडीशन है। दोनों सेम डोमिनेंट है तो होमोजाइगस डोमिनेंट कंडीशन होती है, जो दोनों ही सेम, अ, रेसेसिव है जीन तो कहेंगे कि रेसेसिव होमोजाइगस कंडीशन है। लेकिन अगर जोड़े के दोनों जीन जो किसी एक जीव में किसी एक समय में किसी एक लक्षण को निर्धारित करने के लिए पाए जा रहे हैं, अगर वो डिसिमिलर नेचर के हैं तो बोलते हैं कि हेटेरोजाइगस कंडीशन है उस कैरेक्टर के लिए। तो अगर हम जो क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर है, मैंने आपको बताया था कि क्रोमोसोम भी जोड़े में पाए जाते हैं और इन पर स्थित जो जीन्स होते हैं ये भी जोड़े में पाए जाते हैं। जीन इस रूप में भी है और इस रूप में भी है, तो दो रूपों में है। तो जीन के रूप, फॉर्म्स, फॉर्म्स ऑफ जीन्स, इन्हें एलिल्स कह देते हैं। ये सारा डिस्कशन हम लोग कर चुके हैं। यहाँ मैं आपको फिर से क्यों बता रही हूँ, क्योंकि testcross की क्या सिग्निफिकेंस थी, क्या इंपॉर्टेंस थी, मेंडल ने क्यों ये testcross डिजाइन किया, तो इसी को जानने के लिए ये सारा बेसिक हमें मालूम होना जरूरी है। तो मैंने आपको बताया कि ये भाई क्रोमोसोम होगा, ये स-, मान लीजिए कि एक ये मटर का पौधा है, ठीक, जैसे हम लोगों ने मटर का पौधा देखा था, तो कोई भी मटर का पौधा होगा, कोई भी मटर का पौधा होगा तो उसमें जो टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते होंगे वो एक फिक्स्ड होते हैं नंबर क्रोमोसोम्स के, ठीक। जैसे ह्यूमन की कोई भी सेल होगी तो 46 क्रोमोसोम्स होंगे उसमें, ठीक है। इसी तरह पी प्लांट के उनके जो क्रोमोसोम नंबर थे वो तो फिक्स थे हर एक सेल में। जैसे कि कोई भी एक सेल अगर पी प्लांट की लिया तो उसका न्यूक्लियस है, उसके अंदर क्रोमोसोम है, ठीक, और यही क्रोमोसोम इस तरीके से आप देख पाते हैं, ठीक है। तो ये क्रोमोसोम पर जो जीन स्थित है, जब वो कहते हैं कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस कर रहे हैं, तो क्या जो बाकी जीन है उसको वो कहीं हटा दे रहे थे? वो जीन कहीं चले जाते हैं? नहीं, कहीं जाते नहीं हैं, वो भी प्रेजेंट रहते हैं, लेकिन किसी एक टाइम पर वो किसी एक ही जीन की इनहेरिटेंस को या यूनिट फैक्टर के इनहेरिटेंस जीन को ही वो यूनिट फैक्टर बोलते थे मेंडल। तो एक ही यूनिट फैक्टर जो एक कैरेक्टर को डिसाइड करने वाले यूनिट फैक्टर्स हैं, उनके ही पेयर्स का इनहेरिटेंस उनकी ही एक जनरेशन में अगले जनरेशन में किस तरीके से दिखाई दे रहे हैं, उनका क्या प्रभाव रह रहा है, इसी बात को वो स्टडी करते थे। तो जब वो किसी एक ही कैरेक्टर के लिए स्टडी करते थे उसे मोनोहाइब्रिड क्रॉस कहते थे। तो कैसे करते थे, मतलब क्या ऐसी बात हो गई कि उसको उन्होंने बोल दिया मोनोहाइब्रिड क्रॉस है। तो प्योर ब्रीड प्राप्त करना ही इसके लिए मेन बात थी। अब कहोगे कैसे प्योर ब्रीड प्राप्त करना कैसे इस बात के लिए हो गया कि बाकी जो क्रोमोसोम है वो है भी, पर उनको वो स्टडी नहीं कर रहे हैं, उन पर वो फोकस नहीं कर रहे हैं, और इसी पर कैसे कर पा रहे हैं। इसलिए बेटा कि जो प्योर ब्रीड है वो मिलता कैसे है, किसी भी कैरेक्टर का प्योर ब्रीड सेवन एट जनरेशन्स तक सेल्फिंग से मिलता है। मान लीजिए कि अगर उन्हें सारे पौधे, उन्हें वॉलेट कलर, वॉलेट कलर के लिए प्योर ब्रीड चाहिए, ठीक है, मान लीजिए वॉलेट कलर के लिए उनको प्योर ब्रीड चाहिए, तो वॉलेट कलर के लिए दो जीन है, एक कैपिटल डब्लू है और एक स्मॉल डब्लू है। जो कैपिटल डब्लू जीन है वो डोमिनेंट है, स्मॉल डब्लू जो है वो रेसेसिव जीन है। कैपिटल डब्लू जो है वो वायलेट, अगर कैपिटल डब्लू जीन जो है ये दोनों कैपिटल डब्लू है तो वॉलेट कलर आता है, और एफ वन जनरेशन में सारे वॉलेट प्लांट्स उनको मिल रहे थे, इसके लिए वो बोले कि वॉलेट कलर जो है वो डोमिनेंट है। अगर small W small W genes साथ रहते हैं तो व्हाइट कलर के फ्लावर्स आते हैं। लेकिन एक और कंडीशन है, जब एक जीन कैपिटल डब्लू है और एक स्मॉल डब्लू है, यानी हेटेरोजाइगस कंडीशन है, तो भी वायलेट कलर का ही एक्सप्रेशन आता है। तो भाई इसी के ऊपर फोकस कर, पौधा तो वही है मटर का। जब स्टेम हाइट की बात करते हैं तो स्टेम हाइट के बारे में बताने लग जाते थे कि capital T capital T gene के बारे में बात करने लगते थे।
अब यहाँ बात कर रहे हैं फ्लावर कलर के बारे में, तो capital W capital W small W small W capital W small W के बारे में बात करने लग जाते हैं। तो ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो इन्होंने पौधा प्राप्त किया, प्योर ब्रीडिंग, प्योर ब्रीड प्राप्त किए, वो सेवन एट जनरेशन्स तक सेल्फिंग कराकर प्राप्त किए और एक बार में किसी एक ही जीन के लिए वो सेवन एट जनरेशन्स तक कैरेक्टर्स को ऑब्जर्व करते रहे। और इसीलिए जब वो केवल एक ही कैरेक्टर को देखते थे, यानी और कैसे देखते थे कि मान लीजिए अगर स्टेम हाइट को मोनोहाइब्रिड क्रॉस में वो कंसीडर कर रहे हैं, तो वो क्या करते थे कि कोई एक जनरेशन उन्होंने ली, कोई एक मटर का पौधा, दो पौधे लिए, एक मेल हो गया और एक हो गया फीमेल पेरेंट, इनके बीच क्रॉस कराया और जो पौधे आए, कुछ पौधे लंबे आएँगे, कुछ बौने आएँगे। जितने भी बौने पौधे थे इन्हें कंसीडर नहीं करेंगे अगली बार जनरेशन प्राप्त करने के लिए। जो लंबे पौधे हैं उन्हीं में से ही अब मेल और फीमेल सेलेक्ट करके अगली जनरेशन लेंगे। उस अगली जनरेशन में भी कुछ पौधे लंबे आएँगे, कुछ पौधे बौने आएँगे। इस बार फिर सारे बौने पौधे को हटा देंगे, रिमूव करते जाएँगे, केवल लंबे पौधे हैं उन्हें ही मेल और फीमेल पेरेंट बनाएँगे। ऐसा सेवन एट जनरेशन्स तक रिपीटेडली वो करते गए तो उन्हें प्योर ब्रीड मिल जाएगा। किसके लिए? टॉलनेस, टॉलनेस जो स्टेम हाइट का एक ट्रेट है, उसके लिए प्योर ब्रीड मिल जाएगा। इसी तरीके से, इसी तरीके से वो डॉर्फनेस के लिए, डॉर्फनेस के लिए भी सेवन एट जनरेशन्स तक क्रॉस कराते गए। यानी कि जो उन्होंने मेल और फीमेल प्लांट लिया, उससे जो जनरेशन आई उनमें से लंबे पौधे भी आए और बौने पौधे भी आए। इस बार उन्होंने सारे लंबे पौधे हटाए और सिर्फ बौने पौधे में से मेल फीमेल पेरेंट सेलेक्ट किया। इनसे जो अगली जनरेशन आई उनमें भी लंबे पौधे जो थे उन्हें एक्सक्लूड किया, सिर्फ और सिर्फ बौने पौधों को as a male female parent select किया। ऐसा ही वो सेल्फिंग इसी को कहा कि वो सेवन एट जनरेशन तक कराते गए और उन्हें प्योर ब्रीड्स मिले। और अगर वो दो कैरेक्टर्स को ध्यान में रखते हुए सेवन एट जनरेशन्स तक प्योर ब्रीड ऑब्टेन करते थे, जैसा कि उन्होंने गोल पीले बीज के लिए किया कि एक बार उन्होंने पेरेंट लिया जिसमें गोल पीले बीज थे, तो गोल पीले बीज के लिए जब वो प्योर ब्रीड ऑब्टेन कर रहे थे, यानी कि एक सीड जो होगा उसका कलर येलो होगा और उसका शेप राउंड होना चाहिए। तो पहले तो फर्स्ट उन्होंने कोई भी मेल और फीमेल पेरेंट सेलेक्ट किया, उनसे जो ऑफस्प्रिंग्स आई उनमें कुछ बीज गोल पीले थे और कुछ बीज सिकुड़े हुए और हरे थे। सिकुड़े और हरे वाले बीजों को उन्होंने छोड़ दिया, गोल पीले बीज वाले में से ही पेरेंट सेलेक्ट किया। फिर उनसे भी जनरेशन आई, उनमें कुछ लम, गोल पीले थे, कुछ हरे और सिकुड़े हुए थे, तो हरे सिकुड़े वाले को छोड़ के सिर्फ गोल पीले वाले बीज को सेलेक्ट किया। ऐसा सेवन एट जनरेशन्स तक वो लगातार सेल्फिंग करते गए। फिर जो उन्हें एक जनरेशन मिली वो क्या हो गई, येलो राउंड सीड का प्योर ब्रीड उन्हें मिला। यानी कि जब वो डाई हाइब्रिड क्रॉस किया उन्होंने तो प्योर ब्रीड ऑब्टेन करने के लिए उन्होंने हर बार जो रेसेसिव ट्रेट्स वाले ऑफस्प्रिंग्स मिलते थे उन्हें एक्सक्लूड करते जाते थे, अगली जनरेशन ऑब्टेन करने के लिए उन्हें इंक्लूड नहीं करते थे। तो इसीलिए वो कहते थे कि ये मोनोहाइब्रिड क्रॉस है, यानी हमने एक ही कैरेक्टर के लिए प्योर ब्रीड डिसाइड करके ऑब्टेन किया था। और फिर इस तरीके से जब वो दो कैरेक्टर्स को लेकर के pure breeds pure breed parents obtain करते थे तो वो कहते थे कि ये डाई हाइब्रिड क्रॉस है। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए यहाँ तक की बात आप समझ गए होंगे। लेकिन प्रॉब्लम ये आई कि जब मेंडल प्योर ब्रीड ऑब्टेन करके पेरेंट्स सेलेक्ट करते थे सेवन एट जनरेशन्स तक, उसके बाद भी जब उन्होंने एक्सपेरिमेंट कराए ऐसे प्योर ब्रीड प्लांट्स के बीच में, तो उन्हें हमेशा एफ वन जनरेशन में हाइब्रिड प्लांट्स मिले। यानी कि वो हाइब्रिड, और क्या उनमें खास बात थी हाइब्रिड्स में कि जो हाइब्रिड प्लांट्स थे वन ऑफ द पेरेंट के जैसे ही थे, दोनों पेरेंट के जैसे नहीं थे। जैसे कि अगर उन्होंने वायलेट फ्लावर्स और वाइट फ्लावर्स के बीच क्रॉस कराया तो एफ वन जनरेशन में उनको सारे पौधे कैसे मिले, वायलेट मिले। जबकि उन्होंने वायलेट भी पेरेंट प्योर ब्रीड से ऑब्टेन किया, वाइट भी parent pure breed seven to eight generations तक सेल्फिंग कराकर ऑब्टेन किया था, फिर भी उन्हें एफ वन जनरेशन में हमेशा हाइब्रिड मिला और जो कि किसी एक पेरेंट के जैसा था। अब यहाँ तो वो सिर्फ ऑब्जर्व ही तो कर पा रहे थे कि कलर कैसा है, कलर किसी एक ही पेरेंट के जैसा था और वो कलर क्या हो रहा था, एफ वन जनरेशन के सारे पौधों का कलर रह रहा था वायलेट। अब इस एफ वन जनरेशन के पौधों में लेकिन जब उन्होंने सेल्फिंग कराई और उससे एफ वन जनरेशन के बाद उन्हें जब एफ टू जनरेशन मिली बेटा, तो वहां वो और सरप्राइज हुए। क्यों सरप्राइज हुए कि अब एफ टू जनरेशन में जो रेसेसिव करेक्टर, यानी यहाँ जो दो पेरेंट्स लिए गए थे उनमें से एक पेरेंट का जो ट्रेट था जो एफ वन जनरेशन में नहीं दिखाई दिया, कोई भी white flower F one generation में नहीं दिखाई दिया, वो फिर से एफ टू जनरेशन में रीअपियर हुआ, रीअपियर हुआ। तो मेंडल के दिमाग में तब ये बात आई कि मे बी, मे बी ये जो एफ वन जनरेशन आई है, जो वायलेट कलर देखने में तो फ्लावर वायलेट कलर का लग रहा है, लेकिन, लेकिन इस वायलेट कलर के फ्लावर प्लांट्स जो हैं इनका जो जीनोटाइप है उसमें रेसेसिव जीन भी है, उसमें रेसेसिव जीन भी है। तो इसी बात को जानने के लिए कि कैसे उसे वो एक्सपेरिमेंटली प्रूव करे, तो उन्होंने एक टेक्निक निकाली जिसे उन्होंने क्या कहा, TEST CROSS कहा। यानी कि एफ वन जनरेशन में उनको क्या मिल रहा था, जो हाइब्रिड्स मिलते थे। अब ये हाइब्रिड भाई जो करेक्टर एक्सप्रेस कर पाया वो डोमिनेंट करेक्टर है, और आप जान रहे हैं कि डोमिनेंट दो तरीके से आ सकता है, या तो दोनों होमोजाइगस है तब भी डोमिनेंट ट्रेट आता है, या एक, अ, डोमिनेंट जीन और एक recessive gene, dissimilar nature gene साथ साथ आए, हेटेरोजाइगस कंडीशन है, तब भी एक्सप्रेशन डोमिनेंट का ही आता है। तो पहली वाली कंडीशन से तो कोई टेंशन नहीं है, लेकिन जो सेकंड कंडीशन है, यानी कि ये जो कंडीशन है हेटेरोजाइगोट्स अगर हैं, तो ये जो हेटेरोजाइगोट्स हैं ये एक्सप्रेशन में तो हम इनको और इनको नहीं डिसाइड कर सकते कि क्या एक्चुअली जो अपीयरेंस में डोमिनेंट ट्रेट दिखाई दे रहा है, अपीयरेंस में डोमिनेंट ट्रेट दिखाई दे रहा है, वो इस जीनोटाइप के कारण है या इस जीनोटाइप के कारण है। इसी को डिसाइड करने के लिए मेंडल ने एक टेक्निक डेवलप की जिसे कहा TEST CROSS. ओके स्टूडेंट्स, और आज का हमारा यही टॉपिक है, in order to prove that F one is heterozygous. F one जो है, क्योंकि और क्यों उनके दिमाग में ये आया हेटेरोजाइगस होने का, वो एक ही पेरेंट के जैसा दिख रहा है तो होमोजाइगस भी वो समझ सकते थे उसको, लेकिन हेटेरोजाइगस की बात इसलिए उनके दिमाग में आई कि एफ टू जनरेशन में रेसेसिव कैरेक्टर रीअपियर हुआ, तो इससे उनके दिमाग में आया कि एफ वन जनरेशन में भले ही जो डोमिनेंट ट्रेट दिखाई दे रहा है उस डोमिनेंट ट्रेट वाले के पास रेसेसिव जीन भी है, यानी कि एफ वन जनरेशन के पास डोमिनेंट जीन भी है और रेसेसिव जीन भी है, यानी वो क्या है, हेटेरोजाइगस है। Means in order to prove that F one is heterozygous. तो पूछा था आपसे कि मेंडल ने क्यों TEST CROSS डिवाइस किया, तो Mendel devised a simple cross that is test cross to prove, to prove that F one is heterozygous. Okay students, in a test cross the F one generation is crossed to a recessive parent instead of selfing.
तो testcross क्या है? सिंपल आपको एक लाइन में बताना आना चाहिए कि F1 offsprings को, F1 hybrids को, F1 generation में जो पौधे मिल रहे थे, जब उन्हें मेंडल ने रेसेसिव पेरेंट से क्रॉस कराया, किससे क्रॉस कराया? रेसेसिव पेरेंट से। आपको हमेशा ये चीज याद रखना है कि testcross क्या है, what is test cross. Test cross is cross किसके बीच है? Dominant expressing offspring. Dominant expressing offspring वो कौन सा है? F1 generation की ऑफस्प्रिंग है जो दिखने में डोमिनेंट है। उसका क्रॉस किससे है? होमोजाइगस रेसेसिव पेरेंट से, ठीक है। F1 heterozygous dominant का cross heterozygous, uh, sorry homozygous recessive parent से कराते थे मेंडल, तो इसे ही testcross कहते थे। और क्यों करा रहे थे? ये जानने के लिए कि जो डोमिनेंट दिख रहा है उसका जीनोटाइप क्या है, वो होमोजाइगस डोमिनेंट है या वो हेटेरोजाइगस डोमिनेंट है। अगर लंबा सारा पौधा F1 generation का दिख रहा है तो सारा capital T capital T gene की वजह से है या उनमें कुछ capital T small T gene भी है। तो यही जानने के लिए मेंडल ने testcross जो है वो डिसाइड किया था। तो देखिए जो मेंडल का एक पैटर्न था अपने क्रॉस का डिसाइड करने का, देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पेरेंट जनरेशन वो लेते थे, पेरेंट जनरेशन में प्योर ब्रीड लेते थे, फिर उनसे गैमेट मिलते थे, उससे क्रॉस करा के उन्हें F1 generation मिलती थी, जो सारे कैसे होते थे हाइब्रिड, जो उन्होंने बाद में बताया एक्सपेरिमेंटली, जब लॉ निकाला तो बताया F1 generation के सारे प्लांट्स हाइब्रिड्स हैं। बट जब वो एक्सपेरिमेंट कर रहे होंगे तो आप सपोज करिए कोई उन्हें जीन्स तो दिखाई नहीं देते थे। आज भी हम जीन को बिल्कुल एकदम एग्जैक्ट लोकेशन पर जीन को नहीं देख सकते, क्रोमोसोम को ही देख पाते हैं। तो उस टाइम तो क्रोमोसोम को भी नहीं देख सकते थे, बहुत ज्यादा मतलब कंसेप्ट क्रोमोसोम को, अ, मतलब बहुत क्लियर, बहुत ज़्यादा इन चीज़ों के बारे में नॉलेज नहीं थी, तो इसीलिए उन्होंने इनको यूनिट फैक्टर्स कहा था कि यूनिट फैक्टर एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जा रहे हैं। तो F1 generation में इनको जैसे पौधे, पौधे सारे मिलते थे, उसे जब F2 आती थी तो F2 में उन्होंने देखा कि यहाँ तो देख रहे हैं कि F1 generation में जो सारे पौधे हैं वो एक मेल पेरेंट जैसे हैं या एक one of the one parent जैसे हैं, स्पेशली जो डोमिनेंट पेरेंट था, चाहे उसको मेल बनाओ चाहे फीमेल बनाओ, डोमिनेंट पेरेंट जैसे थे सारे F1। लेकिन F2 में फिर से देखिए जो रेसेसिव ट्रेट्स थे वो भी आ गए, रेसेसिव ट्रेट्स थे कुछ कुछ वो भी आ गए, कुछ तो नए कॉम्बिनेशन के साथ भी आ गए।
तो इसके लिए ही उन्होंने सोचा कि ये जो है वो यहाँ तो आर आर वाई वाई हमने लिया था, लेकिन ऐसा हो सकता है कि जो एफ वन जनरेशन में आए हैं वो आर आर वाई वाई ही नहीं है, बल्कि क्या है R small R capital Y small Y भी हो सकते हैं। इसके लिए ही इन्होंने TEST CROSS कराया था। तो अब इसके लिए इन्होंने करा क्या, जनरल उनका जो प्लान होता था एक्सपेरिमेंट का, उसमें क्या करते थे कि ये जो एफ वन जनरेशन होते थे उसके पौधों के बीच में वो सेल्फिंग कराते थे। उनमें से कोई एक पौधा मेल पेरेंट और कोई एक फीमेल की तरह सेलेक्ट करते थे, यानी कि एक का पॉलन ग्रेन दूसरे की स्टिग्मा पर स्प्रे करते थे। अब क्योंकि यहाँ पर दो ट्रेट्स लिए गए हैं तो कॉम्बिनेशन भी बनेगा और हर एक गैमीट में हर ट्रेट का कम से कम एक जीन जाएगा। जोड़े के दो जीन में से एक जीन हर एक गैमीट में हर एक ट्रेट का जाना चाहिए और हर एक गैमीट में दोनों कैरेक्टर्स के जीन्स भी जाने चाहिए। इसीलिए देखिए आपको हर एक गैमीट में कम से कम दो जीन दिखाई दे रहे हैं। दो जीन है, दो अलग-अलग कैरेक्टर्स वाले हैं, अलग-अलग कैरेक्टर्स वाले हैं। एक सीड शेप का, सीड कलर का, seed shape seed colour, seed shape seed colour, seed shape seed colour, ठीक है। तो दोनों ही ट्रेट्स के जीन्स आने हैं एक बात, और दो में से एक ही जीन गैमीट बनते समय जाते हैं, और यही लॉ ऑफ सेग्रीगेशन है। Gametes at the time of gamete formation pair of genes gets segregated. Gamete में जोड़े में से एक ही जीन जाता है कैरेक्टर को डिसाइड करने वाला, ठीक है। तो जनरली तो ये, ये फॉलो करते थे प्लान, लेकिन, लेकिन TEST CROSS में उन्होंने क्या कराया, ये वाला स्टेप नहीं कराते थे। TEST CROSS में ये स्टेप नहीं कराते, आप याद रखेंगे ये पूरा स्टेप नहीं कराते। वो TEST CROSS में क्या कराते हैं, बल्कि ये जो एफ वन हाइब्रिड है हमेशा इसको क्रॉस करा रहे थे रेसेसिव पेरेंट से, इन दोनों के बीच में क्रॉस कराते थे। और जब भी उन्होंने ऐसा क्रॉस कराया तो उनको दो तरीके के रिजल्ट्स मिले, और वो रिजल्ट्स क्या थे वही अब हम लोग आगे डिस्कस करेंगे कि जब उन्होंने एफ वन हेट्रोजाइगस डोमिनेंट को डबल रेसेसिव होमोजाइगस पेरेंट से क्रॉस कराया तो उन्हें क्या संभावनाएँ मिली। तो ये आपकी बुक में बना हुआ डायग्राम है, तो आप देखेंगे, देखिए यहाँ पर तो क्या है, इधर की तरफ जो लिया गया है ये क्या है आपका, ये तो है बेटा आपका होमोजाइगस रेसेसिव पेरेंट लिया है, होमोजाइगस रेसेसिव पेरेंट लिया और उसको किससे क्रॉस कराया है, जो एफ वन जनरेशन का पौधा मिला था। अब आज हमें पता है ना कि एफ वन जनरेशन में हेट्रोजाइगस मिलता था, लेकिन ये जो ऐसा दिख रहा है इसको मेंडल ने कैसे प्रूफ किया कि ये हेट्रोजाइगस है, इसके लिए क्या किया इन्होंने, इसकी दो संभावनाएं हो सकती हैं। उन्होंने बताया कि या तो ये कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू होगा, यानी कि दोनों ही जीन डोमिनेंट होंगे, या ये कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू होगा, यानी कि दोनों ही जीन जो है डिसिमिलर होंगे, एक डोमिनेंट होगा और एक रेसेसिव जीन होगा। तो उन्होंने दोनों को लेकर पहले इसे सिर्फ एक पुनेट स्क्वायर मेथड से केवल उनकी प्रोबेबिलिटी दिखाई कि अगर, अगर ये जो है ये हेट्रोजाइगस है तो ये जो क्रॉस हमने कराया एफ वन ऑफस्प्रिंग का रेसेसिव पेरेंट से, तो इनको 50% वायलेट कलर वाले और 50% वाइट कलर के फ्लावर मिलेंगे। और अगर एफ वन जनरेशन का जो ऑफस्प्रिंग आया वो होमोजाइगस डोमिनेंट है, होमोजाइगस डोमिनेंट है, तो जाहिर सी बात है उसके पास रेसेसिव जीन नहीं है, और रेसेसिव जीन नहीं है तो जो सारे पौधे क्रॉस कराने पर रेसेसिव पेरेंट से भी क्रॉस कराने पर सारे पौधे वॉलेट कलर के ही आएंगे, वायलेट फ्लावर वाले ही सारे पौधे मिलेंगे, यानी सिर्फ डोमिनेंट ट्रेट ही प्रेजेंट होगा। यानी कि आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि मेंडल ने जब एफ वन जनरेशन के पौधे को, ये एफ वन जनरेशन का पौधा तो वही है, एक ही पौधा है, बस उसकी प्रोबेबिलिटी इन्होंने जो है ये मैथमेटिकली दो इन्होंने माना, पहले माना उन्होंने कि ये हो सकता है और ये हो सकता है। तो उन्होंने बताया कि अगर ये भाई हेट्रोजाइगस है तो ये क्रॉस कराने पर 50% वॉलेट और 50% वाइट फ्लावर वाले प्लांट्स उसको मिलेंगे, यानी उसको वाइट फ्लावर वाले प्लांट्स भी मिलेंगे। और हुआ ऐसा ही, क्योंकि ऐसा ही होता था, इसके लिए ही मेंडल ने बताया कि जो एफ वन हाइब्रिड्स होते हैं वो हेट्रोजाइगोट्स होते हैं। इसी बात से उन्होंने बताया। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से मेंडल ने ये एक मैथमेटिकल अप्रोच अप्लाई की और इस तरीके से उन्होंने ये प्रूफ किया कि जो एफ वन जनरेशन के डोमिनेंट अपीयरेंस वाले, डोमिनेंट फिनोटाइप वाले, अ, प्लांट्स हैं वो जीनोटाइप में कैसे हैं, उनका जीनोटाइप क्या है, क्या वो होमोजाइगस डोमिनेंट है या वो हेट्रोजाइगस डोमिनेंट है। तो ये इससे उन्होंने यहाँ पर प्रूफ किया, क्योंकि जो वाइट कलर के फ्लावर्स हैं वो भी अपीयर हो रहे हैं अगर हम ऐसा क्रॉस बनाते हैं, एफ वन ऑफस्प्रिंग का रेसेसिव पेरेंट से क्रॉस बनाते हैं और उसमें रेसेसिव करेक्टर ही अपीयर होता है, तो इसका मतलब ही है कि F one offspring heterozygous dominant है, यानी उसके पास रेसेसिव जीन भी है। भाई एक रेसेसिव जीन इससे मिलेगा और एक रेसेसिव जीन इससे मिलेगा और तब जाकर डबल रेसेसिव आएगा। और रेसेसिव तो अपने आप को केवल तभी प्रेजेंट कर सकता है जब जोड़े के दोनों जीन रेसेसिव हो।
और तभी इसलिए इस तरीके के फ्लावर दिख रहे हैं, व्हाइट फ्लावर दिख रहे हैं। तो इस तरीके से उन्होंने इसीलिए ये कहा कि इसमें जो जीन है वो स्मॉल डब्ल्यू जीन भी है और इसीलिए एफ वन हाइब्रिड क्या है, यह हेटेरोजाइगोट है। ओके स्टूडेंट, तो इस तरीके से in a test cross the F one generation is crossed to a recessive parent instead of selfing. जो उनका नॉर्मल प्लान था उसकी जगह सेल्फिंग कराने की जगह उन्होंने रेसेसिव पेरेंट से क्रॉस कराया और उससे जो रिजल्ट्स मिले तो उन्होंने देखा कि जो रिजल्ट्स हैं वो रेशियो वाइज अगर आप देखेंगे तो क्या हो रहा है कि एक तो रिजल्ट उनको मिल रहा है 50% वॉयलेट फ्लावर, 50% वाइट फ्लावर्स, और यहाँ क्या रिजल्ट मिल रहा है ऑल वॉयलेट, 100% वॉयलेट, और यहाँ 50% वॉयलेट, 50% वाइट। तो यही रिजल्ट से ही वो बता पाते थे, क्योंकि रिजल्ट में ऐसा आया तो उन्होंने कहा कि ये हेटेरोजाइगोट है, ये, ये वाला जो है, ये प्लान जो है वो ये फॉलो हो रहा है उनके एफ वन डोमिनेंट हाइब्रिड एक्सप्रेशन के पीछे। ओके स्टूडेंट्स, तो I hope आपको ये बात समझ में आ रही होगी। तो चलिए result analysis of a test crop cross मैंने आपको बता ही दिया था, वहाँ जो पीछे के डायग्राम में दो क्रॉस आपको दिख रहे हैं उसी को यहाँ पर लिखा गया है। If the dominant expressing organism is a homozygote, अगर वो होमोजाइगोट है यानी उसमें दोनों जो जीन हैं वो कौन से हैं, वो कैपिटल डब्लू कैपिटल डब्लू अगर दोनों जीन हैं तो क्या होगा, जो सारी ऑफस्प्रिंग्स आएँगी वो सारी कैसी होंगी, डोमिनेंट ट्रेट को एक्सप्रेस करने वाली। लेकिन अगर जो डोमिनेंट वाला है हेटेरोजाइगस कंडीशन में है, यानी एक कैपिटल डब्लू और उसके साथ साथ स्मॉल डब्लू जीन भी उसमें है, तो एफ वन ऑफस्प्रिंग्स जो होंगी उनमें क्या होगा, उनमें रेसेसिव कैरेक्टर भी दिखाई देगा और डोमिनेंट कैरेक्टर भी दिखाई देगा, 50-50% रेशियो आएगा। तो इसके लिए ही उन्होंने यही रिजल्ट एनालिसिस थी इनकी। और जो testcross था वो मेंडल ने क्या, फिर उसका सिग्निफिकेंस उस टाइम मेंडल के लिए तो यही था कि एक्सपेरिमेंटली वो प्रूफ कर पाए थे कि सेवन एट जनरेशन्स तक सेल्फिंग कराने के बाद जब मैंने प्योर ब्रीड ऑब्टेन की और उन प्योर ब्रीड में से मेल अलग डोमिनेंट प्योर ब्रीड लिया और फीमेल की तरह मैंने रेसेसिव, अ, प्योर ब्रीड लिया, उसके बाद भी एफ वन जनरेशन में मुझे डोमिनेंट एक्सप्रेशन मिला, लेकिन वो डोमिनेंट एक्सप्रेशन एक्चुअली हेटेरोजाइगस है और उसके पास रेसेसिव जीन भी है, और इसीलिए एफ टू जनरेशन में फिर से रेसेसिव कैरेक्टर जो है वो रीअपियर हो पाता है। इस बात को मेंडल testcross से ही प्रूफ कर पाए थे। Mendel developed a way to determine whether an organism that expressed a dominant trait, या और पहले तो उन्होंने अपने लिए इसके लिए यूज किया और आज प्लांट ब्रीडर्स इसको यूज करते हैं। प्लांट ब्रीडर्स किसी भी डोमिनेंट एक्सप्रेशन वाले प्लांट को उसके अगर रेसेसिव पेरेंट से क्रॉस कराया जाए और उससे जो रिजल्ट मिले उस रिजल्ट में डोमिनेंट रेसेसिव दोनों करेक्टर वाले ऑफस्प्रिंग्स मिले तो ये कहा जाएगा कि वो डोमिनेंट हेट्रोजाइगोट है। और अगर सारे कैसे मिले ऑफस्प्रिंग्स, केवल डोमिनेंट एक्सप्रेशन वाले ऑफस्प्रिंग्स मिले, तो कहा जाएगा कि वो जो प्लांट जिसका हम जीनोटाइप जानना चाहते हैं वो होमोजाइगोट है। ठीक है, तो आज भी प्लांट ब्रीडर्स किसी भी डोमिनेंट यानी कि दिखने में डोमिनेंट कैरेक्टर के जैसा दिखने में, जैसे कि टॉलनेस एक डोमिनेंट कैरेक्टरेट है, जैसे वायलेट कलर अपीयरेंस एक डोमिनेंट ट्रेट है, जैसे कि yellow seed colour dominant trait है, या green pod colour dominant trait है, राउंड अपीयरेंस सीड जो है, राउंड सीड शेप वाले जो हैं वो डोमिनेंट ट्रेट है। तो ये जो डोमिनेंट है वो प्योर डोमिनेंट है, यानी दोनों जीन डोमिनेंट जीन वाले हैं, या कोई एक जीन उनमें कम से कम रेसी वाला भी है। तो यही क्वेश्चन था और आज भी इस क्वेश्चन के सोल्यूशन के लिए क्या करना है, उस जो दिखने वाला पौधा है, डोमिनेंट दिखने वाला पौधा है, उसका क्रॉस उसके डबल रेसिव पेरेंट से करा दिया जाए और उससे सारे डोमिनेंट एक्सप्रेशन वाले पौधे आए, तो ये कहा जाएगा कि वो पौधा होमोजाइगस डोमिनेंट था। और अगर होमोजाइ उसके साथ साथ डोमिनेंट और रेसिव दोनों ही आएंगे ऑफस्प्रिंग्स में, तो कहा जाएगा कि वो जो डोमिनेंट एक्सप्रेशन, डोमिनेंट फिनोटाइप वाला प्लांट है, एक्चुअली वो हेटेरोजाइगस जीनोटाइप वाला है। तो ये बहुत ही अच्छा सा उनका एक एक्सप्रेशन था और इसी को उन्होंने आज भी इस टेक्निक को यूज़ किया जाता है प्लांट और एनिमल ब्रीडर्स के द्वारा। और इसने मेंडल के जो पोस्टुलेट्स थे उसको पूरा एक एक्सपेरिमेंटल बैकग्राउंड दे दिया था कि कोई क्वेश्चन मार्क नहीं लगा सकते कि भाई ये अपने मन से बता रहे हैं कि एक जीन कैपिटल टी होता है, एक स्मॉल टी होता है, एक कैपिटल डब्ल्यू होता है, ये दो तरीके के जीन पाए जाते हैं। ये इतनी बड़ी बातें थी जिसे आज हम लोग मानते हैं, बट आप सोच सकते हैं कि जिस टाइम मेंडल ने ये प्रूफ किया, इसीलिए उनकी डेथ के लगभग 20-22 साल तक भी वो उन्हें कोई नहीं जानता था और वो इतना बड़ा काम करके, इतनी बड़ी डिस्कवरी करके ह्यूमैनिटी के लिए गए थे। आज भी हम लोग genetics का उनको इसीलिए फादर मानते हैं। तो स्टूडेंट्स, I hope आप मेरी पॉइंट्स को समझ पाए होंगे। तो अब यहाँ पर मैं अपना डिस्कशन जो है वो समाप्त करती हूँ और मैं आपको एक ज़रूर एक कोट भी बताना चाहूँगी। Life is about balance, be kind but don't let other people abuse you, trust but don't be deceived, be content but never stop improving yourself. और स्पेशली इस कोरोना टाइम में तो हमें जितना अपने काम करने की ज़रूरत है उतना ही हमें अपने आप को इम्प्रूव करने की, साथ ही साथ मोटिवेट करने की ज़रूरत है। आप अपनी इंग्लिश स्पीकिंग स्किल्स में इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं या आप अपनी मैथमेटिकल जो एप्ली कैलकुलेशंस होते हैं उनकी स्पीड बढ़ा सकते हैं, आप अपनी रीडिंग स्पीड बढ़ा सकते हैं। ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं जिनमें आप अपने आप को एंगेज रख सकते हैं, या आपकी अपनी कोई और हॉबी है तो आप उसे इम्प्रूव कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आप मेरे चैनल पर जो वीडियोज़ हैं आपके कोर्स के उसे देखते रहिए और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और keep motivated. Good bye, thank you.